मेरे गुरुदेव की महिमा बड़ी अद्भुत निराली है। मेरे गुरुदेव की महिमा बड़ी अद्भुत निराली है। हैं भर जाती वो सब झोली जो जन्मों से ही खाली है। हैं भर जाती वो सब झोली जो जन्मों से ही खाली हैं। यहाँ तम की नहीं सत्ता, यहाँ हर दिन दिवाली है। यहाँ तम की नहीं सत्ता, यहाँ हर दिन दिवाली है। भराया लोक अंतर में, नजर में प्रेम लाली है। मेरे गुरुवर शिव त्रिपुरारी, जिनकी महिमा भारी नजर में छा गए हैं, के दिल में समा गए हैं। हो मेरे गुरुवर शिव त्रिपुरारी, जिनकी महिमा भारी नजर में छा गए हैं।
ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। ॐ आप्यायन्तु ममाङ्गानि वाक्प्राणश्चक्षुः श्रोत्रमथो बलमिन्द्रियाणि च सर्वाणि। सर्वं ब्रह्मोपनिषदं माहं ब्रह्म निराकुर्यां मा मा ब्रह्म निराकरोत्। अनिराकरणमस्तु अनिराकरणं मे अस्तु। तदात्मनि निरतेयः उपनिषत्सु धर्मास्ते सन्तु ते मयि सन्तु। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिनो व्योमवत् व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। सदाशिवसमारम्भां शङ्कराचार्यमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्परां। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरम्। मंत्र था हम लोगों का, पांचवें से पढ़ लेते हैं। यन्मनसा न मनुते येनाहुर्मनोमतं तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि नेदं यदिदमुपासित उपासते यच्चक्षुषा न पश्यति येन चक्षुंसि पश्यति तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि नेदि नेदं यदिदमुपासते। इस छठे मंत्र का हम लोगों ने अभी शायद नहीं पढ़ा था, पांचवें तक हमने पढ़ा था। हम्म? जिज्ञासु आत्म तत्व का है, उसके चित्त में दृष्ट और अदृष्ट, साधन और साध्य, इन सबसे विरक्ति का भाव है। दृष्ट विषय और अदृष्ट विषय, साधन से प्राप्त होने वाला समस्त साध्य, उससे उसने अपने चित्त को हटा लिया है और अब केवल अपने प्रत्यक आत्मस्वरूप को जानना चाहता है। हमारी इंद्रियां किस चेतन की शक्ति से अपना अपना कार्य करती हैं। तो उपदेश दिया, हमारा जो एक कान है, उसमें श्रवण की जो शक्ति है वहीं से आ रही है। उस चेतन तत्व पर ये श्रवण इंद्रिय अध्यस्त है। जैसे सांप की जीभ निकलती है, सांप की आंख चमकती है, तो सांप उसमें कोई न कोई एक व्यापार, एक व्यवहार दिखाई पड़ रहा है, लेकिन वो सब का सब रस्सी पर अध्यस्त है। उसी प्रकार से हमारा ये कान रूपी इंद्रिय, हमारा ये मन, इसमें जितना व्यापार दिखाई पड़ रहा है, व्यापार माने व्यवहार, इसकी क्रियाकलाप, वो सब का सब अपने उस चैतन्य ज्योति स्वरूप पर अध्यस्त है। यहाँ कार्य कारण का संबंध मत लगाना, यहाँ अधिष्ठान और अध्यस्त का संबंध है। हाँ, ये चीज ध्यान रखना। कार्य कारण के संबंध से आप समष्टि ईश्वर तक पहुंचोगे। एक कार्य को देख करके कारण का विचार करते जाओगे, इसका कारण अमुक, इसका कारण अमुक, इसका कारण अमुक, तो वहां पांचों महाभूतों में सबका कारण आकाश, आकाश का कारण महत्तत्व, महत्तत्व का कारण अहंकार, फिर उसका कारण अव्यक्त, अव्यक्त तक जाओगे। कार्य कारण की परंपरा से अव्यक्त तक ही आपकी पहुंच होगी। यहाँ केन श्रुति जो कहती है वो कह रही कि ठीक है, ये सारा अपना कार्य कर रहे हैं, विचार कर लो, लेकिन वास्तव में ये सब के सब अध्यस्त हैं अपने आत्मा रूपी अधिष्ठान पर। जब आप उस अवस्था में स्थित हो जाते हैं तो निर्द्वंद होते हैं, निष्प्रिय होते हैं, अपने निराकार स्वरूप में स्थित होते हैं। जिसको चक्षुषा न पश्यति, देखो जिसको नेत्र कभी देख नहीं सकता, भले वो कहते हैं करामलकवत, जहां पर देखो एक शब्द प्रयोग किया गया, आत्मा का ज्ञान महाराज बताओ करामलकवत, हस्तामलकवत, हस्तामलकवत, हस्त और कर एक ही अर्थ है, करामलकवत। वहां पर उपदेश में उसमें जो भाव सन्निहित है वो देखने का नहीं है, वहां असंदिग्ध ज्ञान का जो है भाव है, असंदिग्ध संशय विपर्य रहित ज्ञान वो बताना चाह रहे हैं। जैसे मेरे सामने ये हाथ पे रखा है तो वहां पर मैं देख रहा हूं, तो वहां पर जो हमको ज्ञान हो रहा है वो संशय रहित ज्ञान हो रहा है। कोई दस बार हमको भटकावे कि नहीं आंवला नहीं है, आम है, हाथ पर नहीं है तुम्हारे, तो हमारे मन में वो ज्ञान बिल्कुल निष्ठ है, संशय विपर्य रहित है। तो वहां जहां पर भी ऐसा शब्द प्रयोग किया गया हस्तामलकवत, वहां दिखाने का भाव नहीं है। हाँ, वहां ये नहीं समझ लेना है कि ऐसे हमको दिखाई पड़ेगा। वहां पर जो ज्ञान की वृत्ति है वो संशय विपर्य रहित ज्ञान हो, असंदिग्ध ज्ञान हो, इसलिए वहां पर कहा गया है हस्तामलक। अन्यथा वो तत्व नेत्रों से दिखाई पड़ने वाला नहीं। यत माने जो, चक्षुषा, यत माने चैतन्य, यत का अर्थ हुआ वही चैतन्य आत्मस्वरूप। चक्षुषा नेत्रों के द्वारा न पश्यति, देखा नहीं जाता। अपितु येन जिस चैतन्य ज्योति स्वरूप से चक्षुषी पश्यति, ये हमारा नेत्र देखता है, तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि, उसी को तुम ब्रह्म समझो। नेदम ना इदम यत इदम, यत इदम ये जिसकी तुम उपासना कर रहे हो, ना इदम यह, वह अधिष्ठान स्वरूप ब्रह्म नहीं है। ये उपासना के लिए हमारे उपास्य देव हैं, लेकिन ये वो तत्व नहीं। स्पष्ट है? भाष्य देख लो। यत् चक्षुषा न पश्यति न विषयी करोति अंतःकरण वृत्ति संयोग तेन। यत् चक्षुषा जिसको नेत्रों के द्वारा न पश्यति यानी ना विषयी करोति, ये नेत्र उसको विषय ही नहीं बना सकता। वास्तव में देखो, जब हम लोग साधना के प्रसंग में उपदेश करते हैं तो कहते हैं अंतःकरण की वृत्ति से उस ब्रह्म में ब्रह्माकार वृत्ति बनाओ, तो उसको हम कहते हैं वहां वृत्ति व्याप्ति होती है और फल व्याप्ति नहीं होती। ये हम लोग समझाने के लिए कहते हैं, लेकिन वास्तव में वृत्ति व्याप्ति भी कैसे करोगे? जो निराकार है, जो निराकार है, जो सर्वव्यापक है, सर्वव्यापक में वृत्ति व्याप्ति भी कैसे होगी? जैसे खेत के चार मेड़ हैं, चौकोर है, तो आपने पानी डाला तो चारों मेड़ों में जाकर के वो व्याप्त हो गया। हमारे भीतर की वृत्ति गई तो घट के चारों तरफ से दीवार को देखा तो वृत्ति व्याप्ति कह दिया हमने, इसका नाम हो गया वृत्ति व्याप्ति। ऐसा वो कोई देश के अंदर थोड़े है, जिस तत्व का निरूपण है वो काल के अंतर्गत, वस्तु के अंतर्गत थोड़े है, तो वास्तव में तो वहां वृत्ति व्याप्ति भी नहीं होती। हाँ, वृत्ति व्याप्ति किसमें करते हैं? जो गुरुदेव ने हमको उपदेश किया, ब्रह्म ऐसा है, ब्रह्म का स्वरूप ऐसा है, वो सतचित आनंद है, तो उसी का हम चिंतन करते हैं तो उसी का नाम हो गया वृत्ति व्याप्ति। आपने जो सुना ब्रह्म नित्य है, शुद्ध है, मुक्त स्वरूप है, वह अवांग मनस अगोचर, वह वाणी मन के परे है। तो वहां पर केवल वो शब्दों का जो हमने श्रवण किया उससे हमारे मन में जो भाव बना उसी की वृत्ति व्याप्ति हो रही। वास्तव में वो शुद्ध ब्रह्म में कोई वृत्ति व्याप्ति भी नहीं। हाँ। अच्छा, आप पृथ्वी की वृत्ति व्याप्ति करके दिखाओ, पूरी पृथ्वी का। हाँ, कैसे करोगे? क्योंकि पृथ्वी का और छोर हमको पता ही नहीं है। इसी को फिर पुराण में कह दिया कि जाओ पृथ्वी की परिक्रमा करके जो पहले आएगा उसकी शादी पहले करेंगे। तो वृत्ति व्याप्ति करो, कैसे करोगे वहां पे? और छोर तो पता ही नहीं है। तो देखो अन, हाँ, ना विषयी करोति, अन, देखो ना विषयी करोति कैसे? अब नेत्र नहीं, अंतःकरण वृत्ति संयुक्त, नेत्र और अंतःकरण की वृत्ति दोनों मिल करके उस तत्व का कभी विषयीकृत कर ही नहीं सकती। क्योंकि नेत्र अब आत्म हमारा मन ना होवे तो नेत्र ऐसे खुली होवे कुछ दिखाई नहीं पड़ता। हाँ हाँ, है ना। आपका मन, आपका मन ना होवे यहाँ पे और कान ऐसे खुला हुआ है, हम बोलते भी जावें सुनाइए नहीं पड़ेगा कुछ। तो मन हमारा कान के साथ जुड़ता है तब सुनाई पड़ता है। असल में ये मन जो है ना, ये सारा समस्या की जड़ ये मनी राम है। हाँ, मनी का मतलब अंग्रेजी वाला नहीं, हाँ हाँ हाँ, हिंदी वाला। सारी समस्या की जड़ हमारा ये मन ही है, है ना। इस मन को जरा सा महसूस हो जाता है, इसने हमको बड़ी, देखो हमको सुख दिया, बस आप सुखी हो गए। मन को महसूस हो गया कि इसने हमको दुख दिया, मन को महसूस हुआ। असल में किसी, अरे मन को इतना लगा इसने हमको उंगली दिखाई, बस इतने में ही देखो पूरा दिन खराब हो जाएगा, इसने हमको उंगली दिखाई। एक आदमी कोई घर से परेशान है, घर से परेशान है, वो पार्क सवेरे घूमने चला गया, घर से लड़के आया, परेशान होकर के वो पार्क में घूमने चला गया और सामने से आप गुजरे, उसने आपको देखा तक नहीं, नमस्ते तो दूर की बात है, रोज नमस्ते करता था। अब आपका मन सारा दिन खराब। वो पड़ोसी आदमी पार्क में बगल से गुजर गया था, हमको नमस्ते नहीं किया, क्यों खराब, क्यों खराब? उस, उस, उसके मन की समस्या कुछ और थी, वो तो घर से लड़ाई किया था, हाँ, उसका मन कहीं और परेशान था, उसने जानबूझ के नहीं किया, लेकिन मन खराब किसका हुआ? अब दिन भर दुखी किसका हुआ? देखो वो सामने से चला गया, आज हमको नमस्ते भी नहीं। तो समस्या की जड़ कौन? वो व्यक्ति नहीं, हमारे भीतर का मन, हमारे भीतर की अपेक्षाएं, ये बहुत विचित्र ये जीवन है। आप अपेक्षा बना लो, देखो समस्या में पड़ जाओगे। कोई अपेक्षा मत बनाओ। हमको याद है जब हम महाराज श्री के आश्रम में रहते थे, याद है, तो कई बार तो कई बार हम तो जो खड़ी भिक्षा वालों की लाइन में खड़े होके ले लेते थे खाना। हाँ, हमको हमको भी, भी याद है, याद होगा शायद हमारे जगदानंद महाराज जी को। तो हमारा मन होता था, हाँ, जबकि सवेरे वहाँ पंद्रह मिनट पर प्रवचन भी करता था, लेकिन वो कौन से महात्मा थे बैठ जाते थे डंडा लेकर के खड़ी भिक्षा के बगल में, ध्यान नहीं है वो। हाँ, हाँ, नहीं रुद्र थे वो, नहीं, नहीं, वो कोठारी, वो रसोई, अन, हम वो आनंद, हाँ हाँ, वो बैठ जाते थे। और फिर कभी जलेबी बट रहा है, कभी वो बट रहा है, तो हम लाइन में खड़े होकर के अपना ले लेते थे। हाँ, लाइन में हम हम अपने हाथ हाल में। लेकिन अगर मान लो किसी को जरा सा जो है, हाँ, पंक्ति में बैठे हों और पंक्ति में यहाँ से कह दो कि महाराज यहाँ से उठ कर के यहाँ बैठ जाओ, फिर देख लो कहाँ समस्या होगी। अब भोजन मिलेगा, भोजन के लिए मना नहीं किया है, हरिद्वार में देखा खूब, है ना? बस इतना कहा कि महाराज यहाँ से उठ करके यहाँ बैठ जाओ, बस इतने में ही समस्या पैदा हो जाएगी। हाँ, किस कहाँ समस्या पैदा हुई? मन में। हाँ हाँ, ये मन बहुत खेल दिखाता है। हमारे मन में कहीं ना कहीं सम्मान की चाह भरी पड़ी होती। ये जगत ये जगत में, सृष्टि में अगर आप भगवान के भक्त हो तो रोटी और वस्त्र की कमी नहीं है, रोटी वस्त्र की कमी नहीं है, रहने के लिए छत की भी कमी नहीं। आप रहिए, समस्या दो चार दिन नहीं, दो चार दिन के बाद में वो चित्त वृत्ति में आएगा, मेरा अपमान हो रहा है। तो बस वो कौन खड़ा हो रहा है भीतर? अहम खड़ा हो रहा है। मान लो वहां पर चार महात्मा बैठे हो मंच पर, तीन महात्मा को बोलने को माइक दे दो, एक महात्मा को माइक ना दो, बस तीन महात्मा को आप माला पहना दो, एक महात्मा को माला ना पहनाओ। हाँ, होता है सभी मंच पर, है ना महाराज। तो समस्या की सारी जड़ कहाँ होती? मन।
वैराग्य, परम वैराग्य की स्थिति है।
परम वैराग्य की स्थिति होगी, आप आनंदित रहोगे। परम वैराग्य की स्थिति होगी तो आप निश्चिंत होगे, आनंदित होगे। और नहीं तो मन में कोई अपेक्षा होगी तो आपकी अपेक्षा ही आपको दुख देगी, और कोई दुख दुनिया में देता नहीं है। इस जगत में कोई दुख नहीं देता।
और किसी को क्या पड़ी है किसी को दुख देने की? हर आदमी अपने सुख के लिए आया है ना। जगत में जो जीव पैदा हुआ है वो तो अपने सुख के लिए पैदा हो रहा है। अब अगर वो आदमी समझता है कि मैं मुर्गा खाऊंगा तो सुखी होऊंगा, तो मुर्गा को सता थोड़े रहा है, वो अपने सुख के लिए मुर्गा काट रहा है। आप थोड़ा इस दृष्टि से विचार करो ना। वो अपने सुख के लिए, उस उसको लगता है कि प्रोटीन हमको चाहिए तो अंडा में प्रोटीन ज़्यादा है, तो जीव को मारने पर उसका ध्यान नहीं है, उसका ये ध्यान है कि हमारे शरीर को प्रोटीन ज़्यादा मिले, तो तो स्वार्थी है जीव, अपने मतलब के लिए आया है। तो अच्छा, कल मान लो मैं स्वामी जी बैठा हूँ, मैं स्वामी जी बैठा हूँ और किसी को ज्ञान ध्यान चाहिए तो पढ़े ना, हम किसी को मना कर रहे हैं, लेकिन सामने एक नहीं दर्जनों तुम्हारी उंगली पर होंगे, उनके चित्त में आ गया ना कि स्वामी जी हमारा उपेक्षा करते हैं, अपमान हो गया, मतलब अब स्वामी जी से हमारा कोई प्रयोजन नहीं रहा। क्यों दिखाई नहीं पड़े? क्यों? क्योंकि अब उनको हमारे ज्ञान की जरूरत नहीं है। किसको? उस अहम को, उस अहम को, और कुछ नहीं है। हाँ? वो अहम चाहता है कि हमारा जहां जहां वहां हमारा जो है, हाँ, मैं समथिंग कुछ हूं, फूल माला हो गए। क्यों नहीं दिखाई पड़े? हाँ, तो बस ये अहम सारी समस्या की जड़ कौन? बस और कुछ भी नहीं है। और वो अहम मन को लेके प्रकट हो रहा है ना, वो अहम को सुख चाहिए, अहम को सुख चाहिए, तो वो सुख के लिए किसको लेगा? मन को। अब मन को लेकर के तब इतस्ततः जहां जहां उसको सुख की अनुभूति होगी मन को वहीं पर भेजेगा। कौन भेज रहा है? मन। अहम, अहम भेज रहा है। जो आपका मैं है, जो आपका मैं है, अंतःकरण उपचेतन, वो मन को वहीं पर लगा रहा है। हजार चीजें तो हैं तो उस पर तो मन नहीं जा रहा है, किस पर जा रहा है? इस अहम को जिसमें सुख अनुभूति होगी वहीं पर ना, तो उसने मन को प्रेरित किया वहां चल, तो मन वहां जाएगा। अब मन जाएगा कैसे? मन कैसे जाए? जैसे बिजली कैसे जाएगी? तो तार के ऊपर से जाएगी, बिना तार के बिजली कैसे जाएगी? तो मन जाएगा कैसे? तो कोई ना कोई इंद्रियों का सहारा लेके जाएगा। ये देखो, हाँ, जब ये अहम आपके मन को प्रेरित करेगा, मन इंद्रियों के माध्यम से जाकर के उस विषय को देखेगा, उस विषय का भोग करेगा, तब आपका अब फिर वहां से परावर्तन होगा। वहां से जो उसका स्वाद मिला आपको, जो उसका अच्छा लगा, वो सब मन में आएगा, मन भेजेगा अहम को, तो अहम कहेगा बढ़िया, देखा आज हमको अच्छा लगा।
अहम मुख्य हो गया गुरुदेव, मन नहीं मुख्य हुआ, अहम मुख्य हो गया।
बिल्कुल, तो मन तो एक करण है ना, मनासस्थान इंद्रियाणी, तो मन तो करण है, अंतःकरण है। बार बार कहना अंतःकरण वृत्ति संयुक्तेन, मन तो करण है और करण जड़ होता है ना, जड़ को चलाने वाला कोई ना कोई चेतन होना चाहिए। जड़ माने उसको जिसमें कोई, हाँ, जो ना स्वयं को जाने, तो, तो जड़, जड़ को चलाने वाला कोई चेतन चाहिए। तो इसलिए अगर जड़ वस्तु, अब हमारी दृष्टि से समझना, अगर जड़ वस्तु में गति दिखाई पड़ती है कहीं पर भी, तो उसका प्रेरक कोई ना कोई चेतन होना चाहिए। दृष्टांत दिया दूसरे ने, उन्होंने कहा नदी में प्रवाह दिखाई पड़ता है, वो तो जड़ है, नदी में प्रवाह दिख रहा है तो गति दिख रही है, लेकिन वो तो जड़ है। हम कहेंगे फिर नदी का अधिष्ठात्र देवता एक होता है, नर्मदा जी हैं, गंगा जी हैं, जल के देवता कौन हो गए? वरुण। आप कह दो कि पेड़ में गति दिखाई पड़ रही है, हाँ पेड़ तो जड़ है लेकिन उसकी डालियां हिल रही हैं, गति दिख रही है उसमें, तो हम कहेंगे इससे वायु के देवता कौन? पवन देवता, वो चला रहे हैं। समझिए? तो ये जितना भी कुछ होगा, जड़ वस्तु को चलाने वाला कोई एक होता है। तो ऐसे ही मन जड़ है, इंद्री है, तो उस मन को विषयों में लगाने वाला कोई है, तो वो अहम है, अहम है बस। हाँ, तो अहम उसको सुख चाहिए, दुख से बचना चाहता है। हमारे जगदंब महाराज जब शुरू करेंगे तो यहां से शुरू करेंगे, जीव आत्यंतिक सुख की प्राप्ति और आत्यंतिक दुख की निवृत्ति, यही जीव का परम लक्ष्य है। बिल्कुल अकाट्य सत्य है इनका। हाँ, हमेशा यहीं से बोलते हैं। पहले हाँ एक दोहा कल, पाप मिटे सब दुख कटे, लेत राम को नाम, है ना, दस नामा अपराध तजी, प्रेम से बोलो। हाँ, वो हमको भी याद हो गया। <laughs> तो
गुरुदेव इसमें अगर अहंकार है, अगर हमारे अंदर अहम है, तो हर समय हम अहंकारी होंगे।
हम्म हाँ बिल्कुल, ये प्रतिक्षण क्रिया हो रही है। तो आपका जो मोबाइल के अंदर जो उसका प्रोसेसर है वो प्रतिक्षण काम कर रहा है। भले आपकी स्क्रीन पर केवल एक ही चीज दिखाई पड़ रही है, आपने स्क्रीन पर एक वॉलपेपर लगा रखा है, वही दिख रहा है कंप्यूटर पे, लेकिन उसके अंदर का प्रोसेसर वो लगातार काम कर रहा है। अब कंप्यूटर से देखो लगातार काम कर रहा है, उसी प्रकार से हम लगातार काम कर रहा है।
तो गुरुदेव अहंकार ही हम हैं।
बिल्कुल, और क्या, वही है।
हम गुरुदेव फिर निरहंकारी कभी हो नहीं सकते। हम फिर कभी निरहंकारी हो नहीं सकते।
जब तक व्यवहार है, जब तक व्यवहार है तब तक उसको लेके ही होता है। तो इस अहंकार का बाध होता है। बाध माने, बाध माने दिखाई पड़ता है, आकाश नीलिमावत दिखाई पड़ता रहेगा। तो क्या समझ रहे हो कि अब कोई शास्त्र पढ़ाने वाला है, कोई गुरु जी के भीतर तो अहम नहीं है क्या? अभी जरा सा टेढ़ा मेढ़ा कोई करे मैं डांट के भगाऊंगा। हाँ, तो, तो ऐसा ऐसा कह दो कि गुरु जी में अहम नहीं है तो फिर तो आप फिर पढ़ाएगा कौन? व्यवहार कैसे होगा? है, लेकिन मैं जानता हूं कि भाषित है, ये मृग मरीचिका के जल के जैसे है, दिख रहा है, सत्य नहीं है। यही तो है निषेधावधि साक्षी।
मनोनाश की बात करें,
इसको जो है बिल्कुल मनोनाश करना है तो बिल्कुल हिमालय की गुफा में चले जाओ और अष्टांग मार्ग का योगाभ्यास करो और वहां मनोनाश की स्थिति हो जाएगी तो आपका दुनिया दिखाई ही नहीं पड़ेगा, हम दिखाई ही नहीं पड़ेगा। चलो, हाँ, उसकी साधना अलग है, लेकिन अगर व्यवहार में, समाज में आपको व्यवहार करना है तो ये अहम को लेकर के ही व्यवहार करना होगा, भाषित अहम के साथ, बाधित अहम के साथ।
भाषित अहम के साथ, बाधित अहम।
हाँ, बाधित अहम के साथ में ये बाधित है, लेकिन व्यवहार हमको करना होगा। एक ऋषि अगर भगवान वेद व्यास जी शास्त्रार्थ कर रहे हैं, शास्त्र लिख रहे हैं, तो लिखने वाले हैं ना व्यास। तुलसीदास जी हर जगह लिखते नहीं, तुलसी बोले। हाँ, तो बिल्कुल वो चीज तो अहम देखो ये करोति ये शब्द आ गया ना, इसलिए अंतःकरण वृत्ति संयुक्ति इस पर टिप्पणी दिया। हाँ ना ना तो सही, हाँ, अंतःकरण वृत्ति संयुक्तिन। तो अब ये जो बात वही थी ना, ये नेत्र जो बाहर के विषयों की तरफ जाता है तो वृत्ति व्याप्ति होती है, लेकिन आत्मा में, आत्मा में नेत्र की गति नहीं है। कौन नेत्र? अंतःकरण वृत्ति संयुक्तिन, अहम प्लस मन की एक वृत्ति प्लस इंद्रिय, ये तीनों की गति अपनी आत्मा में नहीं होती। एन चक्षुंसी, फिर कह रहे हैं अंतःकरण वृत्ति भेद भिन्ना चक्षु वृत्ति पश्यत। एन जिस, जिस आत्मा की शक्ति से चक्षुंसी, चक्षुंसी मंत्र में है, चक्षुंस का अर्थ करें अंतःकरण वृत्ति भेद भिन्ना, अंतःकरण की तमाम तरह की वृत्तियों के भेद को आप जानते हो, किसकी शक्ति से? हाँ, किसकी शक्ति से? अंतःकरण वृत्ति भेद भिन्ना, अंतःकरण में तमाम तरह की वृत्ति आ रही है ना, ये अच्छा ये खराब, ये अपना ये पराया, ये छोटा ये बड़ा, ये सब तमाम तरह की वृत्ति कहाँ, किसको, किससे जान रहे हो इसको? जिस शक्ति से जान रहे हो। चक्षु वृत्ति पश्यति लोकः चैतन्य आत्म ज्योतिषा विषयी करोति व्याप्नोति। इस लोक में, जगत में, पश्यति शब्द है ना, चक्षुंसि पश्यति, पश्यत का पश्यत मंत्र का है, उसका अर्थ करें लोकाश चैतन्य आत्म ज्योतिषा। इस लोक में चैतन्य आत्म ज्योति के द्वारा ही आपकी ये नेत्र काम करते हैं। तो जिस नेत्र से उस आत्मा को जाना नहीं जाता, बल्कि नेत्र जिसकी शक्ति से काम कर रहे हैं उसको तुम आत्मा जानो। तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि, उसी आत्मा को तुम ब्रह्म समझो। ना इदम यत इदम, देखो यत इदम जो इसकी उपासना कर रहे हो, ना इदम ये वो तत्व नहीं, ये उपासना के लिए है, ये वो तत्व नहीं है। अगला मंत्र देखते हैं। अब चूंकि ये भाष्यकार ने कह दिया पूर्ववत है, सब पहले के जैसा समझ लो। यत श्रोत्रेण न शृणोति येन श्रोत्रमिदं श्रुतं तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि नेदं यदिदमुपासते। यत श्रोत्रेण, श्रोत्रेण माने सुनने वाली इंद्री, सुनने वाली इंद्री, श्रोत्र इंद्री, इंद्री कहां पर है? आ, हाँ, ये नहीं, ये गोलक है, इसको कहते हैं इंद्रियों का गोलक। ये स्थान है, सुनने की इंद्री भीतर है कहीं। ये फिर वेदांत सार में आ चुका था, ध्यान होगा तो वेदांत सार में पढ़ाया गया था। तो ये तो इंद्री का गोलक है, आंख एक गोलक है, स्थान है, स्थान है। और देखने की इंद्री अंदर है, सुनने की इंद्री अंदर है। कहां पर? सूक्ष्म। ए, अच्छा, एक एक कान स्थूल शरीर का हिस्सा है ना, आंख स्थूल शरीर का हिस्सा है ना, स्थूल शरीर का, तो इसके भीतर आपने कहा सूक्ष्म शरीर है, यही कहा ना। तो ये स्थूल शरीर का है तो ये कान कैसे होगा? ये तो गोलक हो गया। सूक्ष्म शरीर का हिस्सा कौन है? पांच ज्ञानेंद्रियां। तो श्रोत्र इंद्रिय किसका हिस्सा है? सूक्ष्म शरीर का हिस्सा है। नेत्र रूपी इंद्रिय सूक्ष्म शरीर का हिस्सा है, तो भीतर है। ये तो चश्मा लटकाने की जगह है, है ना। तो यत श्रोत्रेण न शृणोति, जिस जिसको एक कान की इंद्रिय सुन नहीं सकती, बल्कि एन श्रोत्रम इदम श्रुतम, बल्कि जिस चैतन्य शक्ति से एक कान सुनते हैं उसको तुम ब्रह्म समझो, वो ब्रह्म तत्व है, उसी को तुम ब्रह्म समझो। और किसी नाम रूप वाले में अटको मत।
यत श्रोत्रेण न शृणोति, ये मंत्र में इतना पूरा ज्यों कहते हो है ना, यत श्रोत्रेण न शृणोति, श्रोत्र इंद्रिय जिसको श्रवण नहीं करती। तो श्रोत्र इंद्रिय माने कौन? देखो अब यहाँ दिक देवता अधिष्ठित अधिष्ठतेन आकाश कार्येण मनोवृत्ति संयुक्तेन न विषय करोति लोको। ये बिल्कुल आप इधर उधर नहीं भाग सकते ना। क्या कह रहे हैं? कान, कान आपने सीधा कहा, कान जिसको सुन नहीं सकता, कान जिसको सुन नहीं सकता वो आत्मा है। तो कान माने कौन? हाँ। दिग देवता अधिष्ठतेन, पहला शब्द पढ़ो, जिसमें सुनने का काम करने वाले एक देवता है, अधिष्ठात्र देवता। किसके? स्रोत रूपी इंद्रिय के। कौन है? दिग देवता, दिग देवता। और फिर जो स्रोत इंद्रिय बनी किससे? वो पांचों महाभूतों में आकाश के सत्वगुण से बनी। हाँ, आकाश कार्येण, आकाश के सत्व गुण से कोई एक इंद्री बनी है, आकाश के सत्व गुण से एक कोई इंद्री बनी है, उसका अधिष्ठात्र देवता है दिग देवता। तब बाहर के शब्दों का वो श्रवण करता है। लेकिन अभी एक समस्या है, हाँ, मनोवृत्ति संयुक्तेन, ए ए आकाश का जो कार्य है सतगुण का वो भी होवे, दिक देवता भी होवे, लेकिन मन नहीं जुड़ेगा तो उसको सुनाई ही नहीं। तो मनोवृत्ति संयुक्त, देखो अब इसको कह रहे हैं हम स्रोत्र रूपी इंद्री। जब कभी स्रोत रूपी इंद्री की शब्द आवे तो पूरा याद करना चाहिए। जैसे नेत्र रूपी इंद्री का इसके पहले में था ना, हाँ, तो ऐसे स्रोत रूपी दिक देवता अधिष्ठितेन आकाश कार्येण मनोवृत्ति संयुक्तेन, इसको हमने कहा स्रोत रूपी इंद्री। ना विषयी करोति, ये कभी भी उस आत्मा को विषयी विषय नहीं बना सकती। विषय माने जैसे हम अनेक अनेक चीजों को सुनते हैं, तो खास करके सुनने में शब्द के अनेक अनेक रूप आप सुनते हो। जैसे नेत्र अनेक अनेक रूप को देखता है, ऐसे कान भी अनेक प्रकार के घोष को सुनते हो। नौ प्रकार के वाद्य रखे हूं मंच पर संगीत में, वहां हारमोनियम भी है, तबला भी है, मजीरा भी है, तानपुरा भी है, वीणा भी है, ड्रम भी है। सबकी आवाज अलग अलग आप समझ रहे हो ना।
कि एक जैसे सबकी आवाज है? तो शब्द में अलग अलग हो गया। लो देखो, जब आप दस प्रकार के वाद्य यंत्र के सामने बैठ करके और दसों की झनकार अलग अलग है, ये समझ रहे हो, इसका मतलब कान का जो विषय है शब्द एक ही जैसा नहीं, बल्कि उसके भी अनेक अनेक भेद। कोई धीमे बोलता है, कोई तेज बोलता है, हा? कोई आधा बोलता है आधा खा जाता है, है ना, ऐसे भी होते हैं। कोई कोई जो है, कोई जल्दी जल्दी बोलता है, कोई रुक रुक के बोलता है, कोई कोई मलयालम बोलता है, कोई फ्रेंच जर्मन बोलता है, कोई जो है तरह तरह की भाषा बोलते हैं।
जल्दी जल्दी बोलता है। अटल बिहारी वाजपेयी का
सब तो सुनते हैं हम। तो
फिर ये मन बुद्धि तक तो रहेगा, फिर ये मन बुद्धि तक तो रह जाएगा।
हम रहेगा तो मन बुद्धि तक ना, बिल्कुल मन बुद्धि तक रहेगा। मन को समझ सुनना ही पड़ेगा। कान के सहारे मन गया, उस शब्द को व्याप्त कर रहा है कि ये तो इस समय मजीरा बजा रहा है, तो सब ढोल बजा रहा है, तो व्याप्त किया तो कान को सुनाई पड़ा, हाँ ढोल बज रहा है। मन ने समझ लिया, बुद्धि ने तय कर लिया ढोल बज रही, बस इतना ही, इतना होता रहेगा।
बस फिर।
अब इसके बाद दूसरा वादा, अच्छा हारमोनियम ठीक से नहीं बजाया इसने, हाँ ए रुक, हाँ अभी ऐसे थोड़ा ठीक से रुको रुको, अब ये वाला भजन गाएंगे। तो देखो अब अलग अलग शब्द आ रहे हैं, कान को सुनाई पड़ रहा है, मन उसका सुन सुन करके बुद्धि तय कर ले रही, ये भजन बहुत बढ़िया, ये भजन।
लेकिन सन्निधि में हो रहा है।
लेकिन ये जिसकी शक्ति से हो रहा है वो आत्मा है, उसको ये नहीं दिखाएंगे। एक कोई भी शब्द, कोई भी शब्द उस आत्म तत्व को प्रकाशित नहीं कर सकते। हाँ, शब्द हमको रास्ता बताते हैं, इस रास्ते से शब्द हमको मार्गदर्शक की भूमिका निभाते हैं। शब्द को सुनने वाला कान उसी की शक्ति से काम कर रहे हैं। हाँ देखो, हाँ, ना विषय करोति लोको येन श्रोत्रम इदम श्रुतम यत् प्रसिद्धम। ये जिस कान से लोक में प्रसिद्ध है कि मैंने सुना है, ये कान उसको कभी सुन नहीं पाता। यत् प्रसिद्धम चैतन्य आत्मज्योतिषा विषयीकृतम, जो प्रसिद्ध है आत्म चैतन्य स्वरूप, वह आत्म चैतन्य स्वरूप बल्कि इस कान को सुनने की शक्ति देता है, और जो कानों को शक्ति देता है तदेव इत्यादि पूर्ववत, तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि। यत श्रोत्रेण न शृणोति, जिसको यत माने जिसको, श्रोत्रेण कान रूपी इंद्रिय के द्वारा सुना नहीं, दिग्देवता अधिष्ठतेन दिग्देवता के द्वारा आकाश का कार्य मन वृत्ति संयुक्तेन न विषय करोति, ये विषय नहीं करते स्रोत रूपी इंद्रिय। लोकः इस जगत में, इस लोक में जिसको जो विषय नहीं करता।
एन श्रोत्रम इदम श्रुतम, ए, ए यहाँ तक एन श्रोत्रम इदम श्रुतम, इतना जो है मंत्र में दूसरा चरण है, वहां से ले आओ। मंत्र का दूसरा चरण है येन श्रोत्रम इदम श्रुतम। तो इसका इसका फिर भाष्य होगा, यत प्रसिद्धम, जो प्रसिद्ध है अपना कौन, चैतन्य आत्म ज्योतिषा, जो आप जिंदा हो, चैतन्य हो, आत्म ज्योति स्वरूप है, वही विषयीकृतम, वही शक्ति देता है, तो ये कान अपना काम करते हैं। तदेव इत्यादि। अब आप इसको अगली पंक्ति से लगा लो, तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि, पूर्ववत लिखा ना, तो जैसे पहले बताया तो वैसे पढ़ लो। अगला मंत्र, यत् प्राणेन प्राणिति येन प्राणः प्रणीयते तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि नेदं यदिदमुपासते। यत् प्राणेन, यहाँ पर तुम लोगों की पुस्तक में ना छपा है कि नहीं अलग से? यत् प्राणेन ना है ना, जि, जिसके में ना हो लगा लेना, शायद अनंतानंद वाली में नहीं होगा। हाँ, यत् प्राणेन प्रणीति ऐसा लिखा होगा, किसी किसी में यत् प्राणेन प्रणीति लिखा हो, तो वहां पर ना आप जो है लगा, हाँ, तो यत् प्राणेन न प्राणिति, जिस आत्म स्वरूप को ये प्राण शक्ति, प्राण शक्ति न प्राणिति, यहाँ प्राण का अर्थ है घ्राण। हाँ, देखो यहाँ प्राण शब्द है, यहाँ प्राण को घ्राण के साथ जोड़ लो। हाँ, तो घ्राण और प्राण को पहले भी एक जगह पर एक कर दिया था ना, याद है? क्योंकि श्वास आती जाती कहाँ से है? नासिका से। श्वास लेते हो और छोड़ते हो कहाँ से? नाक से। तो घ्राण, नाक को हम कहते हैं घ्राण और श्वास को कहते हैं प्राण, तो दोनों जुड़ा हुआ है, तो दोनों को जोड़ के देख लो।
जिसकी नाक कटी हो उसको भी सांस आती है। ऐसे देखा है प्राण।
पूरी रामायण हो गई। इतनी देर अभी सुनाया कि कान इंद्रिय किसको कहते हैं, श्रोत्र इंद्रिय किसको कहते हैं, अभी इतनी देर सुनाया है कि ये भी कहा था कि कान ये बाहर वाला जो है स्थूल शरीर का हिस्सा है, ये भी हमने कहा था चश्मा इस पर टांगने के लिए काम आता, ये भी कहा था, है ना। श्रोत्र इंद्रिय कोई इसके अंदर है सूक्ष्म शरीर, ये भी कहा था, यही ना। तो भैया जैसे श्रोत्र इंद्रिय तो वैसे नाक एक होने से एक, एक ये <laughs> हाँ, इतना पढ़ने के बाद भी जो ये नाक जो है चश्मा लटकाने के काम आ रहा है बस। हाँ, ये नाक स्थूल शरीर का हिस्सा है और इस नाक में जो सुनने सूंघने की शक्ति है वो, वो है घ्राण रूपी इंद्रिय। हद हो गई। हाँ, यत प्राणे न प्राणिति। आज आसान है ना, अभी कठिन वाला होता तब पता लगता। हाँ, अगला वाला शुरू होगा तब समझ में आएगा। फिर जिसको प्राण शक्ति के द्वारा, जिसको घ्राण शक्ति के द्वारा सूंघा नहीं जा सकता, विषयीकृत नहीं किया जा सकता, बल्कि एन प्राणः, जिस शक्ति से ये हमारा प्राण शक्ति अपना कार्य कर, तदेव उसी को तुम ब्रह्म समझो, ना इदम यदिदम उपासते। हैं। देखो यत प्राणेन, अब भाष्य में देखना है, यत प्राणेन, प्राणेन का अर्थ किया भास्कर ने घ्राण, यत प्राणेन घ्राणेन पार्थिवेन नासिका पुटांतर अवस्थितेन अंतःकरण प्राण वृत्तिभ्याम सहितेन यत, अब फिर ऊपर से लगाना, यत प्राण, यत न प्राणिति गंधवत न विषयी करोति। हाँ, अब इस पंक्ति पर ध्यान से समझना, यत प्राणेन माने घ्राणेन, प्राण का अर्थ ले लिया घ्राण, क्योंकि प्रसंग वही चल रहा था ना। पहले वाणी को बोला था यद वाचा अनभ्युदितम, वाणी को बोला था, फिर उसके बाद में फिर नेत्र को, फिर श्रोत्र को, तो यहाँ प्राण का अर्थ घ्राण। अच्छा, अच्छा घ्राण शक्ति कौन सी होगी? पार्थिवेन। पार्थिवेन माने स्थूल शरीर, पार्थिव, पार्थिव माने पांचों महाभूतों का जो पंचीकरण के बाद पृथ्वी से बना हो तो पार्थिव, तो पांचों महाभूत, पार्थिव स्थूल महाभूत से जो बना, स्थूल महाभूत से बना कौन? ये है ना, स्थूल शरीर बना, और सूक्ष्म महाभूत से सूक्ष्म शरीर बने, तो ये नासिका, इसीलिए भाषा नासिका, हाँ देखो ये नाक पुटांतर अवस्थितेन, इस, इस वाला जो नाक के अंदर, ये, ये सब स्थूल शरीर का हिस्सा है, इस पर ज्यादा ध्यान मत दो, ये शरीर की बनावट है, ये शरीर की बनावट है। और बाकी ज्यादा पढ़ना हो तो जो फेस रीडिंग वाले हैं वो बतावेंगे कि कैसे कैसे नाक होती है तो क्या होता है। कान भी ऐसे सबके अलग अलग होते हैं, आंख भी सबकी एक जैसे नहीं, थोड़ा थोड़ा बनावट उसका। भगवान ऐसे कहते हैं, ब्रह्मा जी जब बनाते हैं ना तो बनाने के बाद सांचा तोड़ देते हैं, क्योंकि, क्योंकि सात सौ करोड़ की जनसंख्या इस समय, इस समय सात सौ करोड़, सात अरब की जनसंख्या मनुष्यों की, और उसमें एक का चेहरा दूसरे से मेल नहीं खाता, कुछ न कुछ तो फर्क निकल ही आवेगा।
हम्म, अब आजकल जहाँ पर होता है पासपोर्ट वगैरह में, तो वहाँ पर आंखों का रेटिना सबका अलग अलग है, है? हम लोग बचपन में कहते थे सबका खून एक जैसे लाल, बचपन में जब पढ़ते थे सब बराबर सब। अब पता लगा खूनों में खून। <laughs> हाँ, ए प्लस है कि बी प्लस है कि बी माइनस है कि ए एच है कि ओ है, कितने फर्क हो गए आते हैं। तो बिल्कुल नासिका पुटांतर अवस्थित है। देखो ये नाक के अंदर, पुटांतर माने इसके अंदर जो घ्राण की इंद्रिय है, अंत अंतःकरण प्राण वृत्तिभ्याम सहितेन, अंतःकरण भी उसमें जुड़ा होगा तभी तो श्वास लोगे। और प्राण वृत्ति, श्वास कहां से लोगे? इसी नाक से लोगे ना। प्राण वृत्ति सहित पूरा ए। अब इसको हम कह रहे हैं घ्राण रूपी इंद्री, सूंघने की शक्ति इस नाक के भीतर अंतःकरण की मन की वृत्ति के साथ जहां से श्वास आती जाती है, ये भी क्रिया करती है, ये क्रियाशील है, ये आत्मा को विषयी न करोति। क्या करती है? गंध को ग्रहण करती है, गंधवत। जैसे आप ये सूंघते हो तो गंध को विषयीकृत कर लेते हो ना, गंधवत न विषयी करो। ये क्या बोले, ये कहीं नाला पास में होगा, कहीं कोई बगीचा पास में होगा, फिर सूंघा कोई लगता है शुगर मिल पास में होगी, फिर सूंघा लगा कि गुड़गांव का वो, वो कचड़ा का टीला पास में होगा। एक उधर है मानेसर की तरफ में है, एक इधर कहाँ नोएडा की तरफ है ना। हाँ, उतना बड़ा पहाड़, उतना बड़ा पहाड़ बना डाला उसको जो है। और एक ही मुरादाबाद में बनाया, बिल्कुल उस रामगंगा के किनारे। तो नाश्ता को उसके पास जाओ तो पता लग जाता है।
गुरुदेव जो हरिद्वार
अच्छा अच्छा, धूप बत्ती जलाओ, देखो अब इसमें भी भेद है। धूप बत्ती जलाओ तो अलग, घी का दीपक जलाओ फिर थोड़ा सा सूंघो तो अलग, तेल का दीपक जलाओ और फिर देखो अलग अलग आ रहा है ना। तो एक ही जैसा गंध नहीं आ रही है। हम दो शब्द बोल देते सुगंध दुर्गंध, इतना कह देते हो ना, लेकिन आप सावधानी से समझो तो सबकी अलग अलग सुगंध है, अनेक भेद हैं। हाँ, आप रिफाइंड में पकौड़ा तल रहे हो तब गंध देखो, देसी घी में पकौड़ा तल रहे हो तब घी देखो, आप उसमें जीरा डाले तब देखो अलग, नहीं तो मिर्ची डाल के देख लेना पक्का हो जाएगा।
है ना। तो बहुत भेद हैं, बहुत भेद हैं। विषय, विषय को अनंत कहा जाता है, विषय अनंत है। तो एक नासिका से जो ग्रहण करता है वो आत्मा को ना गंधवत ना विषयी करोति। जैसे नासिका गंध को जाके विषय करती है घ्राण इंद्री, वैसे आत्मा को कभी विषयीकृत नहीं किया जा सकता। आगे वही येन चैतन्य आत्म ज्योतिषा, जिस चैतन्य आत्म ज्योति से अवभासतेन, उसके प्रकाश में ही स्व विषयम प्रति प्राण प्रणीयते। ये भीतर का प्राण भी घ्राण भी अपना काम करता रहता है। तदेव इत्यादि सर्वम समानम, वही आत्मा है, इसको समझ लो, वही आत्मा है जो हमारी इस नासिका के भीतर रह के चैतन्य है, जो कान के भीतर रह के चैतन्य है, जो आंख के भीतर, जो आपकी अपनी सत्ता है, उसी में आप आनंदित रहो। हाँ, तब कहते हैं मनवा बेपरवाह, क्योंकि आप में कोई कमी तो है ही नहीं। आप तो ब्रह्म स्वरूप हो, आप तो ईश्वर अंश जो, आप तो ममैव अंश हो, परमात्मा, तो आप में तो कोई कमी है ही नहीं। फिर काहे की चिंता, काहे की चिंता? और जिसको लेके चिंता है वो सब इसी जगत की चीज है, ये सब इसी जगत का। हमको घर चाहिए था, घर नहीं मिला, धन चाहिए था, धन नहीं मिला, हमको वस्तु चाहिए थी, वस्तु नहीं मिला, सम्मान चाहिए था, सम्मान, वो जो जिसको लेकर के सोच रहे वो सब इसी जगत का हिस्सा है। और जगत सबका सब कल्पित है, जगत सबका सब अध्यस्त है, जगत सबका सब अनित्य है, फिर काहे का चिंता? दो ही बात ना, आप में कोई कमी है नहीं, और जिसको लेकर के मन में थोड़ा सा भी विक्षेप पैदा होता है वो चीज जगत की है, और जगत तो अपने स्वरूप पर कल्पित है, अध्यस्त है, फिर काहे का? जिस क्षण ये ज्ञान हो जाता है तब फिर आप निर्द्वंद हो जाते हो। फिर निर्द्वंदो हि महाबाहो सुखम बंधात प्रमुच्यते, फिर आप उस अवस्था को प्राप्त कर लेते हो। वो चीज है। इत श्रीमद् परमहंस परिव्राजकाचार्य श्रीमद् शंकर भगवत्पाद कृतौ केनोपनिषद पदभाष्ये प्रथमः खंडः। अथ द्वितीयः खंडः। यदि मन्यसे सुवेदेति दहरमेवापि नूनम् त्वं वेत्थ ब्रह्मणो रूपं यदस्य त्वं यदस्य च देवेषु अथ नु मीमांस्यम् एव ते मन्ये विदितम्। इसके बाद वो पूछने वाला पूछा था ना, केनेशितम पतति प्रेषितम मना, उसने पूछा था गुरु जी ये मन किसकी शक्ति से चलता है, ये प्राण को किसने सबसे पहले चलाया। उसको जब ये पूरा उत्तर दे दिया तो चला गया, वो चला गया, जाके एकांत में खूब ध्यान भजन किया, जो गुरु जी ने कहा था उस पर विचार किया। विचार करके वो किसी समय ध्यान में बैठा था, उसको कुछ प्रकाश दिखाई पड़ा, कुछ उसका मन हल्का हो गया, कुछ अंदर से शांति, कुछ उसको अनुभव हुआ और उसको लगा मैंने ब्रह्म को जान लिया। जो भी उसको हुआ हो, कुछ हुआ और उसने समझ लिया मैंने ब्रह्म को जान लिया। वो भागा भागा आया गुरुजी के पास। गुरुजी कहा, गुरुजी मैंने मैंने ब्रह्म को जान लिया, मैंने ब्रह्म को जान लिया, आत्मा को जान लिया। बिल्कुल कैसे हंसता मलकवत, मैंने जान लिया आत्मा को। गुरु जी ने कहा बेटा यदि मन्यसे सुवेदेति, अगर तुमने आत्मा को जान लिया तो भी जरा सा जाना होगा। दहर माने थोड़ा सा, अल्पम एव अपि, संभावना है, अपि है ना, दहरम एव अपि, एव अपि माने संभावना है कि तुमने जाना, लेकिन थोड़ा सा जाना, अभी तुमको और भी जानना शेष है। जिस ब्रह्म को तुम जानते हो असली वाला अभी नहीं। अभी तो फिर क्या करें, बोले अथ नु मीमांस्यम एव, अभी तुमको विचार ही करना चाहिए, अभी तुम और चिंतन करो अगर तुमको तत्व को जानना है तो। हाँ, ये मंत्र कल देखते हैं। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।